टीरेक्स, एक स्टैंडर्ड इलेक्ट्रिक माउंटेन बाइक, बाइए मोटोडार्ट, जिसे कमपनी ने हाली में इंटर्ड्यूस किया है, और कमपनी का दावा है कि ये बाइक बहतर परफॉर्मेंस के साथ अच्छा स्पीड भी देगी, तो वाके में ऐसा है या नहीं, चलि तो टीरेक्स की डिजाइन बिलकुल सिंपल है, इंडिट एक स्टैंडर्ड लुकिंग इलेक्ट्रिक माउंटेन बाइक है, जो प्राइमरी वाइट एंड सेगेंडरी रेड ब्लू कलर कॉलर कॉल्मिनेशन के साथ आता है, इवन बाइक की बिलकॉल्टी भी काफी अच्छा है, इसकी 17.5 इंचेस फ्रेम को क्रफ्ट किया गया है, 6061 अलमुनियम अलॉय से, and the good thing is, because of अलमुनियम फ्रेम अन इस टैंडर्ड डिजाइन, बाइक काफी लाइट वेट है, only 20 kg, और वही पे इसकी पेलोड है, अप्टो 150 kg The 250 Watt BLDC hub motor is capable of generating up to 45 Nm torque, and because of this, बाइक की पूलिंग पाउर भी decent है, और वही पे speed unlock होने के कारण, इस बाइक को करीब 30 km प्रती घंटे की रफ्तार से चलाया जा सकता है T-Rex में आपको Samsung की 7.5Ah removable lithium-ion battery देखने को मिलेगा, and because of Samsung sales, इसकी efficiency काफी हाई है, और इसकी life seconds भी बहतर है, करीब 1200 cycles, जबकि इसकी replacement cost है 9,000 रुपीज इस battery की charging time है, करीब 3-4 घंटा, और per charge on throttle mode, इसके साथ आप करीब 30-35 km तक ride कर पाएंगे जबकि on assist mode, एक bike आपको देगी करीब 50-60 km की riding range, और इसके लिए आपको 5 levels of assistance मिलता है and to be mentioned, 62 kg riders के साथ, already 55 km की riding range, record किया गया है, throttle and paddle combination के साथ mode of operation की बात करें, तो इस motorad की बाकी bikes की तरह, T-Dex में भी आपको work mode के साथ, cruise mode जैसी feature भी देखने को मिलेगा जिसकी speed limit है 30 kmph T-Rex, एक 26 inches electric mountain bike है, जिसमें 2 inches की Chow Young Diamond tires लगा गया है जो quality के मामले में top notch है, और एक globally top 10 MTB tires में rank करता है वैल, इसे steady and steady बनाये रखने के लिए, इसमें magnesium alloy dreams का इस्तेमाल किया गया है इसके अलावा, बहतर off-roading experience के लिए, T-Dex में आपको lockout feature के साथ, front fork suspension मिलेगा और इसकी अच्छी बात है, कि ये 100 mm travel प्रोभाइट करता है तो off-roading के दौरान, आपको ज़्यादा jugs feel नहीं होगा Gears की बात करें, तो T-Dex में आपको entry level Shimano Tony की 7-speed gear system देखने को मिलेगा जिसकी अच्छी बात है, कि ये Gears protection के साथ आता है वही पर रही बात brakes की, तो इसमें आपको बॉलिट्स की 160 mm rotor dual electric disc brake देखने को मिलेगा वेट आटो बैटरी कट अप फीचर इसके अलावा, additionally इस बाइक के साथ, एक multifunction digital display, एक headlight और एक integrated horn मिलेगा इस बाइक के साथ और आखिर में pricing की बात करें, तो इसकी कीमत है 47,000 रुपी बट अगर आप description में दिये गए प्रोमो कोट का इस्तिमाल करते हैं, तो आपको additional 1500 रुपीज का discount मिल जाएगा और इसे खरिदने पे इसके साथ आपको एक साल की warranty मिलेगा जबकि after sell service के लिए आपको on call support प्रोवाइड की जाएगी तो अवराल देखा जाए तो जैसे की कमपरी ने क्लेम किया था high speed and decent performance तो वाके में देलिवर्स वाट देलिवर्स वाट देलिवर्स वाट देलिवर्स वाट देलिवर्स like 30 kmph of speed, 60 km riding range, of course with the help of paddle assist and even the travel of the suspension will also do the good job while off-roading but you know what I get slightly disappointed for the price tag it seems to me a bit overpriced अगर specs and features के साथ compare करते है तो या फिर price को अगर consider किया जाए तो in my opinion battery capacity थोड़ी जादा होनी चाहिए थी और इसके अलावा gears जैसे components की quality भी improve की जा सकती थी otherwise overall bike की performance मुझे काफी अच्छा लगा well दोस्तो आपकी क्या views है इस bike के बारे में please do let me know in the comment section below तो बस आज के लिए इस वीडियो में इतना ही I hope एफ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा then please do hit the like button and also do share this video among your social groups so that's the wrap on this video thanks for watching